समझने वाले हैं क्या होता है lentic and lotic ecosystem. ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सो, पहले डेफिनेशन एक जनरली समझ लेते हैं क्या होते हैं। So lentic ecosystem are still और standing water bodies such as lake, ponds and wetlands. Wetlands बोले तो जो दलदल होते हैं, पॉन्ड्स बोले तो तालाब, lakes बोले तो झील, ठीक है ना, जहाँ पर पानी ठहरा होता है उसे ही बोलेंगे lentic. ओके, जैसे ये हो गया। लेकिन अगर पानी फ्लो हो रहा है, जैसे कहाँ फ्लो होता है, नदियों वगैरह में, ठीक है ना, जो धाराएं वगैरह होती हैं वहाँ पर फ्लो होता है, उसे क्या बोलेंगे, lotic ecosystem. ठीक है ना, जैसे नदी की कोई धारा बह रही है या नदी बह रही है तो वो क्या है, lotic ecosystem है। So lotic ecosystem are flowing water bodies such as river, stream and creeks. ठीक है ना, यानी कि यानी कि अगर आपको घर के बाहर कोई तालाब नजर आता है तो वो क्या है, lentic, ठीक है ना। लेकिन घर से आओ थोड़ा दूर जाते हैं, एक नदी बहती नजर आ रही है तो उसे क्या बोलेंगे, lotic, ठीक है ना। So these two type of ecosystem are fundamentally different due to the unique characteristics of their water flow. ठीक है ना, तो कैसे डिफरेंस हो रहा है इनमें सामने आ रहा है वाटर फ्लो से। अगर पानी ठहरा है तो lentic, अगर फ्लो हो रहा है तो lotic. ठीक है, अब हम डिटेल में समझते हैं। तो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ lentic ecosystem, ठीक है ना, जहां पर पानी ठहरा होता है, जैसे कि दलदल होता है, ठीक है ना, जो वेटलैंड्स होती हैं या फिर lakes होती हैं या फिर तालाब होते हैं, पॉन्ड होते हैं, ठीक है ना, वहां पर। So lentic ecosystem are generally characterized by the calm and stable water condition. ठीक है ना, यहाँ पानी ठहरा होता है तो यहाँ पर जो पानी क्या होता है, वाटर कंडीशन स्टेबल होती है। They tend to have higher level of nutrients and organic matter. यहाँ पर जो भी कहते हैं उगेगा, ठीक है ना, जो लाइकेंस वगैरह सामने आएंगे या फिर ये जो शैवाल एल्गी वगैरह सामने आएंगे तो वो क्या होगा, यहीं उगेंगे यहीं खत्म हो जाएंगे। तो धीरे धीरे यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है ना, यही जब बार बार यहीं मर के यहीं खत्म हो जाएंगे तो डेड ऑर्गेनिक मैटर बढ़ने लगेगा, तो कुल मिला के ऑर्गेनिक मैटर भी यहाँ काफ़ी ज़्यादा होता है। तो जिससे होता क्या है कि यहाँ पर जो प्रोडक्टिविटी होती है या बायोडाइवर्सिटी होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है ना। कहाँ पर, lentic में, यानी कि एक नदी से ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी एक तालाब में मिलेगी। आप इसको देख भी सकते हैं, एक नदी किनारे जाइए और एक तालाब में जाइए, आपको पता चलेगा तालाब में ज़्यादा है जीव, ठीक है ना, ज़्यादा हरा भरा नजर आ रहा है। या एक दलदल देख लो, ठीक है ना, जो हमारे वेटलैंड्स होते हैं वहाँ की बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होती है। क्यों ज़्यादा होती है, उसका रीजन ये आपके सामने लिखा है, ठीक है ना। अब lentic ecosystem can be categorized in several types based on their water chemistry including fresh water, ठीक है ना। अगर पानी एकदम साफ है, ठीक है ना, जैसे गांव में तालाब होते हैं, ठीक है ना, तो फ्रेश वाटर हमारे हो गए जैसे तालाब वगैरह। ब्रैकिस या सैलाइन, ठीक है ना, ब्रैकिस क्या होता है, जहाँ पर खारा और साफ पानी दोनों मिल रहा होता है लेकिन पानी ठहरा हुआ है मान लो, तो ब्रैकिस हो जाएगा। सैलाइन पूरा खारा पानी है, तालाब। तो डिपेंड करता है कि जो वाटर केमिस्ट्री किस तरीके की है, ठीक है ना, उसके हिसाब से इनको कैटेगराइज किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ नहीं बदलेगी, वो ये जो पानी होगा शांत होगा, फ्लो नहीं हो रहा होगा। ओके, तो ये क्या हो गया हमारा Lentic ecosystem. दूसरा क्या है हमारा lotic ecosystem. इसमें क्या होता है, flowing water that is constantly moving and changing. ये दो आपको दिख रही है एक नदी, लगातार पानी क्या हो रहा है यहाँ पर फ्लो हो रहा है, ठीक है ना। तो इसे ही बोलेंगे lotic ecosystem. चूंकि यहाँ लगातार पानी फ्लो होता है, कंडीशन स्टेबल होती नहीं है, तो यहाँ पर क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट्स होता है उसका लेवल काफ़ी कम होता है और ऑर्गेनिक मैटर का भी जो लेवल होता है वो कम होता है, ठीक है ना, क्योंकि सब फ्लो के बह के निकल जाएगा आगे, जहाँ पर ये पानी ठहरेगा, ठीक है ना। मान लो ये किसी झील में मिल रहा है तो वहाँ पर सब इकट्ठे हो जाएंगे, सारे ऑर्गेनिक मैटर, सारे न्यूट्रिएंट्स जो पोषक तत्व होंगे सब वहीं इकट्ठा हो जाएंगे। तो जब वहाँ इकट्ठा होंगे तो वो क्या बन जाएगा, वो Lentic बन जाएगा, ठीक है ना। सो यहाँ पर क्या होता है, lotic में ना ही न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं ना ही ऑर्गेनिक मैटर, लेकिन यहाँ पर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होती है, बोले तो घुलित ऑक्सीजन होती है, वो काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि वाटर फ्लो हो रहा है। वाटर जब फ्लो होता है तो उसमें जो ऑक्सीजन की मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है कंपेयर टू स्टेबल वाटर, ठीक है ना, जो ठहरा हुआ पानी है। इसके अलावा आप डिजॉल्व ऑक्सीजन पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, इन्वायरमेंट एंड ecology की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वहां पर उसको ठीक से समझ लीजिएगा, काफ़ी बेहतर तरीके से मैंने समझाया है। Okay, Lotic ecosystem can vary in size from the small stream. अगर आप पहाड़ों में चले जाएंगे ना तो पानी की थोड़ी थोड़ी जो छोटी छोटी धाराएं नजर आएंगी। और वही जब कई धाराएं मिल जाती हैं तो देखो मैदान में कितनी बड़ी बड़ी नदियां, गंगा नदी देख लो, ठीक है ना। तो साइज में ये वेरी कर सकती हैं, वो पतली छोटी सी धारा भी क्या है, lotic है, और वो बड़ी सी नदी जो बह रही है वो भी क्या है, lotic है। इसके अलावा भी सबकी जो डेप्थ होती है या फिर पानी बहने की जो स्पीड होती है वो भी अलग अलग होती है ना। जब नदी पहाड़ से उतर रही होती है तो स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर जो न्यूट्रिएंट्स बहुत कम मिलेंगे आपको, ऑर्गेनिक मैटर भी कम मिलेंगे क्योंकि बड़ी तेज़ी से फ्लो होंगे। लेकिन जब नदी की जो वेलोसिटी कम होती है तो वहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर कंपेरेटिवली ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि वो सीधे बहा नहीं पाएगी, कुछ ना कुछ नीचे जमने लगेगा, ठीक है ना। वैसे गहराई भी अलग अलग होती है, तो इस तरीके से ये अलग अलग भी हो सकते हैं lotic ecosystem. आप समझते हैं कि इन सब में कंपेयर करते हैं। पहला हम बायोडाइवर्सिटी को कंपेयर करेंगे, तो इसको आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी कि Lentic में क्या होता है, बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा मिलेगी, ठीक है ना। So both lentic and lotic ecosystem support wide range of biodiversity including plants, animal and micro organism. यहाँ सब कुछ मिलने वाला है, पौधे भी मिलेंगे, छोटे छोटे एनिमल्स भी मिलेंगे, यानी मछलियाँ वगैरह भी मिलेंगी, ठीक है ना, और छोटे छोटे जीव भी मिलेंगे। लेकिन lentic ecosystem tend to support higher level of biodiversity, ठीक है ना। जो Lentic ecosystem होगा, बाकी तालाब, झील या वेटलैंड, ठीक है ना, वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगी। क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि वहाँ की कंडीशन स्टेबल है, साथ में वहाँ पोषक तत्व ज़्यादा है, ठीक है ना। जबकि lotic में क्या होंगे, वो जीव मिलेंगे, वो मछलियाँ मिलेंगे जो एडॉप्टेड होंगी फास्ट मूविंग वाटर के लिए, क्योंकि यहाँ पानी तेज़ी से बह रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ मिलेगा, ऐसा तो है नहीं कि एकदम बैरन होगा। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी स्पीसीज मिलेंगी, ठीक है ना, लाइकेंस वगैरह मिल सकते हैं किनारों पर, मछलियाँ मिल सकती हैं, लेकिन वो सारे के सारे अडॉप्टेड होंगे फास्ट मूविंग वाटर के लिए। ओके, सो पहला था बायोडाइवर्सिटी, तो किसमें ज़्यादा मिलेगी आपको, Lentic में। आगे समझते हैं।
इंपॉर्टेंस, ठीक है ना, देखो इन दोनों के कई फायदे होते हैं, चाहे वो झील हो चाहे वो lotic ecosystem हो, ठीक है ना। क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं आपको पता है, जो वाटर बॉडीज होती हैं, एक तो वाटर फिल्ट्रेशन की सर्विस प्रोवाइड करती हैं, न्यूट्रिएंट साइकिल जो पोषक तत्वों का चक्कर होता है, ठीक है ना, जो अलग अलग साइकिल्स होती हैं आपने पढ़ी होंगी, water cycle, carbon cycle, nitrogen cycle, ठीक है ना, oxygen cycle, and habitat for wild life, ठीक है ना। जैसे वाटर फिल्ट्रेशन में क्या होता है कि जैसे ये मान लो ecosystem है, यहाँ पर चारों तरफ से पानी आ रहा है तो उसमें बहुत सारे केमिकल्स वगैरह हो सकते हैं, ठीक है ना, हैवी मेटल्स होते हैं, तो ये उसको फिल्टर कर देते हैं, जिससे क्या होता है वो सब जम जाती हैं, ठीक है ना, और पानी नीचे जो साफ हो जाता है, जो ग्राउंड वाटर में पहुँचता है वो साफ हो जाता है। तो ये सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है ना। हैबिटेट, अगर पानी है तो हैबिटेट भी होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात आती है कि Lentic में क्या फ़ायदे ज़्यादा होते हैं और lotic में क्या फ़ायदे ज़्यादा होते हैं। तो lentic ecosystem are important for human use including recreational activities, ठीक है ना, such as fishing and boating. कोई झील है तो वहाँ मछलियाँ वगैरह पकड़ने जा सकते हैं या फिर बोटिंग कर सकते हैं, इसमें फ़ायदा मिलता है। लेकिन जो lotic ecosystem होता है वो किसमें, ट्रांसपोर्ट, ठीक है ना, एक नदी है जैसे कि बह रही है तो ट्रांसपोर्टेशन में मदद करते हैं, या फिर बांध वगैरह बना के क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये इनके इंपॉर्टेंस हो गए। आगे समझते हैं थ्रेट्स। देखो थ्रेट्स दोनों में ही है, ठीक है ना। चूंकि इसमें क्या हो रहा है कि lotic में थोड़ा पानी फ्लो हो रहा है तो थ्रेट्स साफ साफ नज़र नहीं आते हैं, लेकिन आप देख रहे हो नदियाँ कितनी गंदी हो चुकी हैं, आसपास के जो गाँव के आसपास जो तालाब होते हैं वो कितने गंदो गंदे हो चुके हैं, ख़राब हो चुके हैं, लगभग डेड होने वाले हैं, ठीक है ना। यानी कि दोनों में ही समस्याएं खड़ी हो चुकी हैं। So lentic and lotic ecosystem are both vulnerable to a range of threats including pollution, habitat loss and climate change. Pollution हो रहा है इसकी वजह से हैबिटेट लॉस हो रहा है, पॉल्यूशन हो रहा है इसकी वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ठीक है ना। तो मेन कॉज क्या है, पॉल्यूशन। और पॉल्यूशन का मेन कॉज क्या है, हम लोग, civilise society, okay. So pollution from agriculture, urbanisation, industry, खेतों से, शहरों से, इंडस्ट्रीज से, ठीक है ना, ये सब क्या होते हैं, पॉल्यूशन होता है। और ये कहाँ, कहीं ना कहीं तो बह कर पहुंचेगा ना, ठीक है ना। तो ये झीलों में पहुंचता है, नदियों में पहुंचता है, ठीक है ना। So lead to nutrients imbalance and toxic level of chemical in both type of ecosystem, ठीक है ना, दोनों को नुकसान पहुंचा रहा है। जिससे होगा क्या फाइनली, जब इतने पॉल्यूटेंट वहां पहुंच जाएंगे, प्रदूषक पहुंच जाएंगे, ठीक है ना, जो न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्वों का जो इम्बैलेंस हो जाएगा, पहले कुछ चाहिए कुछ और है और पहुंच कुछ और ही गए हैं, ठीक है ना, तो उससे क्या होगा, हैबिटेट लॉस होगा, ठीक है ना, फ्रेगमेंटेशन होगा। इससे क्या होगा, बहुत सारी जो बायोडाइवर्सिटी है उसकी फंक्शनैलिटी सब क्या हो जाएंगी, अफेक्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। इसके अलावा जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उससे क्या होगा कि जो वाटर की अवेलेबिलिटी बदल सकती है, हो सकता है क्लाइमेट चेंज की वजह से कहीं ज़्यादा बारिश होने लगे, कहीं कम होने लगे, ठीक है ना। इसके अलावा तापमान हो सकता है बढ़ने लगे तो कहीं घटने लगे, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स हर जगह अलग अलग होंगे, ठीक है ना। तो ये सारी समस्याएं जनरल हैं, यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि वाटर बॉडीज़ में क्या क्या समस्याएं हैं आपको लिख दोगे, ठीक है ना, कि पॉल्यूशन ही सबसे ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। तो पॉल्यूशन से जो भी समस्याएं निकल कर सामने आती हैं वो सारी आप यहाँ पर लिख सकते हैं।